Hello student, welcome to unacademy. स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे GATE and ESE electrical electronics in 10। जैसा कि आपको सभी को पता है स्टूडेंट, इस यूट्यूब चैनल पे हम हमेशा न्यू कंसेप्ट सीख रहे हैं 10 मिनट के अंदर। सो, आज का हमारा टॉपिक है student operations on rectangular and triangular pulse. Student, जैसा कि हम लास्ट सेशन में देख चुके हैं what is the basics of rectangular and triangular, आज हम उसी के सीरीज में ये देखेंगे कि अगर rectangular और triangular signal को साथ में ऐड कर दिया जाए या मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो what will be the ultimate signal. Okay student, so before going to start I would like to first introduce myself. फटाफट से मैं अपने बारे में बता दूं। Myself Ankur Sharma, faculty for GATE and ESE. I am having 9 plus year teaching experience student, mentored more than 20,000 students for GATE and ESE. और भी डिटेल में आप यहाँ पढ़ सकते हैं, क्योंकि हमारा जो वीडियो जो आज वाला सेशन होने वाला है 10 मिनट के अंदर होगा। सो फटाफट से मैं टॉपिक पे आता हूँ स्टूडेंट। unacademy के प्लेटफॉर्म पे आप मेरे को फॉलो कर सकते हो। This is the link of my profile and you can contact me on this number to get any information about daily life classes. So देखिए student, operation on rectangular signal का हमारा टॉपिक था। तो जैसा कि आपको पता है स्टूडेंट कि अगर मैं rectangular signal की बात करता हूं, लास्ट क्लास में बताया था कि x of t equal to a rectangular of a rectangular of t upon tau. अगर आप rectangular फंक्शन को लिखना चाहें सर तो आपको एक rectangular पल्स बनाना है जिसमें टो, इसका मतलब सर ये माइनस टो बाई टो से लेके प्लस टो बाई टो होता है, और यहाँ पे ये ओवरऑल टो है सर, और ये मैग्नीट्यूड ए है। ठीक है स्टूडेंट। सिमिलरली अगर मैं एक बार फटाफट से ब्रीफ कर दूं आपको कि एक्स ऑफ टी अगर Triangular में लिखा रहा है, a triangular of t upon tau लिखा रहे, तो इसका सिग्निफिकेंस क्या है स्टूडेंट डायग्राम के अंदर आपको पता होना चाहिए कि सर ये rectangular पल्स बनेगा, बट इस बार जो नीचे टो है इससे ये माइनस टो से लेके प्लस टो तक जाता है, एम्पलीट्यूड इसका ए ही रहता है स्टूडेंट। तो आपने देखा है कि यहाँ पे ए एम्पलीट्यूड है सर, यहाँ पे और अगर मैं थोड़ा सा हाईलाइटर यूज कर लूं student, so let me use this highlighter and tell me a तो यहाँ एम्पलीट्यूड है सर, टो तो यहाँ ड्यूरेशन है सर, और टी तो यहाँ पे एक्सिस है सर। यहाँ पे टो मतलब टोटल विड्थ जो है आप बोलोगे टू टो होगा। ये बेसिक रिप्रेजेंटेशन है Triangular और rectangular का। ये इसी पे हम आज की सेशन में ऑपरेशन सीखने वाले हैं। तो स्टूडेंट आपसे कोई पूछ ले कि 5 rectangular t minus three upon four और 5 rectangular t minus three upon six का डायग्राम बना के बताइए, तो आप बताइए स्टूडेंट पहले इसका डायग्राम बना लेते हैं। आप सबसे पहले तो ये बताओ कि rectangular of t by four का डायग्राम क्या होगा। मैं एक एक करके आपको एक्सप्लेन करता हूं। यहाँ मेरे को बताइए स्टूडेंट कि अगर मैं आप ये डायग्राम बनाना चाहते हैं, if you wish to make this diagram only, that's our magnitude 5 रख लेते हैं और rectangular of t upon four का डायग्राम बनाते हैं पहले। तो टी अपॉन फोर का डायग्राम से आप क्या समझे स्टूडेंट कि आपका लोकेशन माइनस टू से लेके प्लस टू हो गया और ड्यूरेशन आपका जीरो था, मतलब ओरिजिन जीरो था और मैग्नीट्यूड 5 था। अब बताओ टी माइनस थ्री का मतलब शिफ्टिंग करना है आपको, राइट में शिफ्ट कर देना है आपको। तो अब जब आप राइट में शिफ्ट करोगे स्टूडेंट, जरा बताओ ये सिग्नल कुछ इस तरह से बनेगा क्या?
आपको मैंने पहले भी बताया था स्टूडेंट, ये जो थ्री पॉइंट है ये ओरिजिन पॉइंट है, मतलब जो अब न्यू ओरिजिन पॉइंट आने वाला है वो सर थ्री होने वाला है। तो थ्री पॉइंट ओरिजिन हो गया तो ऑब्वियसली ये थ्री प्लस टू फाइव हो गया, और ये माइनस टू प्लस थ्री जब आप करोगे तो ये प्लस वन को रीच करेगा। I hope you got the point. अभी भी आप देख लीजिए डिफरेंस जो है वो अभी भी फोर है, क्या जा चेक कर लो। माइनस टू से लेके टू का डिफरेंस कितना था सर, फोर, और यहाँ पे भी वन से लेके फाइव का डिफरेंस टू कितना है सर, फोर। तो आपने ये कंक्लूड किया कि सर ये पक्का कर्व जो बनेगा ये आपका बनेगा five rectangular of T minus three upon four. अब बताओ कि सिमिलर वे में अगर आपको आइडिया लग गया है तो इसी के जस्ट नीचे मैं वो डायग्राम बनाता हूं जो पास में लिखा है। मेरे को बताओ इस बार क्या है ड्यूरेशन, इस बार भी सेंटर पॉइंट तो थ्री ही है सर, इस बार भी सेंटर पॉइंट तो थ्री ही है सर, लेकिन रेक्टेंगुलर पल्स का ड्यूरेशन सिक्स है सर। तो बताओ अगर जिसका सेंटर थ्री है और जिसका ड्यूरेशन सिक्स जाएगा तो क्या वो जीरो से लेकर सिक्स तक जाएगा student? I hope you got the point. मेरे को बताओ कि यहाँ पे फाइव है और इन दोनों को ऐड कर सकते हो क्या आप? When you add both the signal student, तो जरा बताइए किस तरह का शेप मिलेगा आपको। थोड़ा सा अगर अच्छी ऑब्जर्वेशन है आपका तो आप इजीली ऑब्जर्व कर सकते हो स्टूडेंट कि सर एक जीरो से लेके अल्टीमेट सिक्स तक उसका एम्पलीट्यूड रहेगा, जीरो से लेके। तो देखो मैं यहां बनाता हूं कर्व, ये कर्व मैं इस तरह से बना रहा हूं स्टूडेंट, बहुत ध्यान से देखिएगा। तो देखो ये दस दस मिनट के वीडियो स्टूडेंट छोट, छोटे पैकेट के अंदर वीडियो जो आप मिल रहे हैं ये आपके कंसेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। अब देखो जब इन दोनों को वीडियो को, इन दोनों सिग्नल को ऐड कर रहे हो आप, तो यहाँ पे वन है और यहाँ पे फाइव है, तो बताओ जीरो और वन के बीच में क्या रहेगा? तो स्टूडेंट जीरो से वन के बीच में, और यहाँ पे थ्री, फिर यहाँ पे फाइव और फिर यहाँ पे सिक्स फाइनली। अब मेरे को बताओ जीरो से वन के बीच में यहाँ फाइव है, यहाँ जीरो है, तो फाइव प्लस जीरो तो फाइव ही रहा, तो सिग्नल फाइव ही रहा। लेकिन वन से लेके फाइव के बीच में यहाँ भी मैग्नीट्यूड फाइव है, यहाँ भी फाइव है, तो फाइव प्लस फाइव क्या हो गया स्टूडेंट, टेन। तो यहाँ सडन चेंज होगा, टेन तक रहेगा, और आफ्टर फाइव यहाँ पे जीरो है, बट फाइव टू सिक्स यहाँ फाइव है, तो ये फाइव सिग्नल कैरी करेगा और फिर यहाँ हो जाएगा। I hope you got the point student. So इस तरह से आपको ये फाइव और ये टेन सिग्नल मिल गया। एग्जामिनर चाहे तो आपको इसका एरिया भी पूछ सकता है। अच्छा एरिया निकालना कितना आसान, आप area number one, signal number two, signal number three, ऐसे वन टू थ्री करके इनका एरिया निकाल सकते हैं स्टूडेंट। तो अगर आपसे कोई पूछ ले कि नाउ इस एक्सटी का एरिया बताओ सर, तो इस एक्सटी का एरिया क्या हो गया बताओ, वाई रेक्टेंगुलर का एरिया दिस इंटू दिस, मतलब विड्थ इंटू हाइट होता है, तो आप बोलिए फाइव इंटू वन तो, तो फाइव ही रहा सर। अच्छा इसका एरिया क्या हो गया, टेन इंटू टेन इंटू बताओ वन से लेके फोर का डिफरेंस, वन से लेके फाइव का डिफरेंस फोर होता है सर, सो टेन फोर जा फोर्टी हो गया यहाँ। और सिमिलरली इसका एरिया तो सेम ही आएगा, तो फाइव इंटू वन। तो हमने देख लिया एक दो तीन सिग्नल का एरिया निकाला और हमने बता दिया complete X of T signal का एरिया।
तो टेन फोर जा फोर्टी, फोर्टी फाइव और ये फिफ्टी, तो ए सिग्नल का एरिया कितना आ गया स्टूडेंट, फिफ्टी। तो इस तरह से क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं। ये छोटे-छोटे कंसेप्ट आपके अल्टीमेट स्टूडेंट आपको GATE exam में जरूर हेल्प करेंगे। तो ये कंसेप्चुअल वीडियो देखने के लिए जरूर वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब भी करें चैनल को, और आगे से आगे वीडियो को आप शेयर भी कर सकते हैं। स्टूडेंट मेरा कोड है लाइव ए एन के। unacademy पे अगर आप डेली लाइव क्लास अटेंड करना चाहते हो, अगर आप GATE और ESE को सिंसियरली प्रिपेयर कर रहे हो GATE और ESE के लिए, तो आप लाइव ए एन के का कोड यूज करके unacademy पे सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। ओके स्टूडेंट, तो आइए देख लेते हैं एक और अच्छा क्वेश्चन। मेरे को बताइए कि अगर मैं इसका डायग्राम बनाना चाहूं, फटाफट से जरा ट्राई करके बताना कि अगर हम इसका डायग्राम बनाएंगे स्टूडेंट, तो जरा बताओ फटाफट से कैसा बनेगा। थोड़ा सा स्पीड से बनाऊंगा इस बार में। मेरे को बताओ कि फटाफट से इस डायग्राम को देख लेते हैं हम। मेरे प्यारे स्टूडेंट बताओ कि फोर यहाँ है, माइनस फोर्टी प्लस टेन, तो पहली बात तो रेक्टेंगुलर फंक्शन में माइनस का कोई इफेक्ट नहीं है, मतलब आप माइनस को कॉमन ले सकते हो बाहर। तो ये फंक्शन क्या लिख सकते हो आप, six rectangular of, six rectangular of आप लिख सकते हो कि माइनस का टी बाहर है सर, माइनस का टी बाहर है तो अंदर क्या बचा, अंदर बचा फोर टी माइनस का टेन अपॉन फोर। तो जरा बताओ स्टूडेंट रेक्टेंगुलर का ड्यूरेशन फोर रखना है, लेकिन सेंटर पॉइंट तो टेन हो जाएगा ना sir. Student tell me yes और नो। तो आप बताओ सेंटर पॉइंट टेन है, सेंटर पॉइंट टेन है और डिफरेंस इसका फोर रखना है, तो ये आपका प्लस एट हो गया और ये आपका ट्वेल्व हो गया, और फाइनली डिवाइड बाई फोर कर देना है आपको। तो जब आप डिवाइड बाई फोर कर दोगे तो ये सिग्नल बन जाएगा, और मैग्नीट्यूड को आपको सिक्स से मल्टीप्लाई कर देना है। थोड़ा सा मैं स्पीड से करूंगा क्योंकि टाइम हमारे पास टेन मिनट का है। जरा बताओ ट्रायंगुलर पल्स को क्या करेंगे, तो ट्रायंगुलर पल्स में भी सर ऐसे ही माइनस कॉमन ले लेंगे, तो ये ट्रायंगुलर पल्स लिखा जाएगा, फिर four triangular of minus common ले लिया आपने तो टू टी माइनस का फाइव अपॉन टू रहेगा ये। अब बताओ स्टूडेंट ट्रायंगुलर पल्स है ये जिसका टाइम ड्यूरेशन टू रखना है और सेंटर पॉइंट फाइव रखना है, तो बताओ जरा कि इसका सेंटर पॉइंट फाइव है लेकिन टाइम ड्यूरेशन इसका टू है, टू का मतलब ये माइनस टू से लेके प्लस टू जाएगा तो फोर डिफरेंस मेंटेन रखेगा। तो जरा बताओ यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे फिर सर थ्री हो जाएगा और यहाँ पे सर फिर सेवन हो जाएगा। स्टूडेंट टेल मी यस और नो, क्योंकि आपको जब ट्रायंगुलर पल्स टू था ना तो इसका मतलब माइनस टू से लेके प्लस टू था, तो ओवरऑल विड्थ आपको फोर मेंटेन रखना था, तो फोर मेंटेन रखेंगे तो यही तो होगा सर। और डिवाइड बाई टू कर दो फटाफट से, आप डिवाइड बाई टू कर दो और मैग्नीट्यूड में भी फोर लगा दो। अब ये बोल रहा है इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। स्टूडेंट जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या मिलेगा फटाफट से बताओ। इन दोनों को मल्टीप्लाई अगर आप कर दोगे ना तो आपको सिग्नल मिलेगा। देखो ये थ्री बाई टू मतलब वन पॉइंट फाइव है और यहाँ पे टू हो गया था, तो आपको वन पॉइंट फाइव पे बताओ जरा वन पॉइंट फाइव से अल्टीमेट सिग्नल जो मिलेगा ना आपको वो वन पॉइंट फाइव से लेके ये, ये बताओ यहाँ क्या था, तो यहाँ पे थ्री था क्या, तो आप बोलोगे सर यहाँ पे थ्री था सर और यहाँ पे आपका टू था, तो अल्टीमेट सिग्नल जो है वो टू से लेके आपका थ्री तक रहने वाला है। वो बताओ सिग्नल कुछ ऐसा जाके ऐसा जाके ऐसा जाके और फिर ऐसा हो जाएगा क्या? स्टूडेंट टेल मी यस और नो, फटाफट से बताइए इस मैग्नीट्यूड में इसका यहाँ पे मैग्नीट्यूड क्या था, तो आपने मल्टीप्लाई कर रहे हो, आप मल्टीप्लाई देख लो आप, तो अल्टीमेट जो मैग्नीट्यूड होगा सिक्स फोर जा, ये यहाँ पे ट्वेंटी फोर जाएगा और यहाँ पे जो मिड पॉइंट पे जो मल्टीप्लाई करोगे आप, तो यहाँ पे मिड पॉइंट पे 2 होगा स्टूडेंट, तो 6 2 जाइए 12 जाएगा। तो आपसे एग्जामिनर पूछ रहा था x 2.5 पे क्या होगा, तो x 2.5 पे जो आपका आंसर आएगा वो 24 आएगा। स्टूडेंट जरा ऐड करके देखेंगे एग्जैक्टली ये आया या नहीं आया। कमेंट बॉक्स में जरूर रिप्लाई करेंगे। कोई भी डाउट हो तो नंबर पे मैं लिखे नीचे, इस नंबर पे कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर लाइक कर दें आप, और लाइव ए एन के code you can use student. Okay, so that's all from this video. We will meet again next in the upcoming video.